लो भाई राम राम सारा नर गर्मी का मौसम हो रहा है तहुआ कभी गर्मी सी चढ़ रही है क्यों भाई? राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो गई हैं और अपने काके ताऊ सारे जो है जुट पड़े हैं और गेला जो नेता है वे भी सारे जुट लिए भाई जोर लान पे। लेकिन नू देखा जाओगा किसका जो है बाजी लगेगी इस बार सफीदों में। लेकिन एक युवा चेहरा है भाई captainyogesh कुमार इस बार फील्ड में दिख रहे हैं और माहौल बदल रखा है, बड़े बड़े नेताओं का टेंशन दे रखा है कि भाई युवा छोरा छोरा इस बार कुछ कर का मानेगा। ये ताऊ भी गेला खड़े हैं तो पूछेंगे भी अगर जो बात चल रही है सच्ची भी है झूठ तो नहीं। ये ताऊ खड़े हैं तो पहले बातचीत करेंगे नेताजी से बाद में बात करेंगे। राम राम ताऊ, ठीक हो?
राम राम भाई।
पूरा रुका तार रहे थे।
हाँ जमा सही कर कति जमा बढ़िया बना छोड़ांगे सो चिंता ना माने।
अच्छा
हाँ जमा टोकरी आ जियो तो छोड़ांगे बनाएगा छोड़ांगे कति।
बना के छोड़ोगे, मतलब जो बात चल रही है कि भाई छोरा ने माहौल बना रखा।
हाँ जमा बना छोड़ांगे। हाँ फिट से फिट से जमा कति फिट फिट मोल से।
अच्छा
हाँ कोई चिंता की बात नहीं है।
पूरा जोर लाओगे मिल गया।
हाँ पूरा कहेंगा लावा जमा इतना होया करे।
बम्बे गांव में फिलहाल मौजूद है, बम्बे गांव का क्या माहौल लग रहा है?
हाँ बम्बे हाँ बम्बे में। बढ़िया माहौल है बम्बे होगा एक तरफा माहौल है जमा कति।
अच्छा एक तरफा ठीक कह रहे हैं अंकल जी।
हाँ।
हाँ जी, बहुत बढ़िया कह रहे हैं जी, सच्चाई कह रहे हैं। captainyogesh जी है जो मोहन बडोली की बहुत ही ज़्यादा वो कर रहे हैं।
हाँ
आज कई दस पंद्रह गाँव में प्रचार कर दे घूम रहे हैं कैप्टन जी योगेश जी मोहन जी का, और बहुत ही बढ़िया जीत से उनको विजय करेगा और बहुत ही अच्छे कर रहे हैं कैप्टन जी बहुत अपने।
हाँ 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 हम्म। उनका युवा छोरा छोरा है, युवाओं के लिए बढ़िया काम कर रहा है, सारे तरीके से लग रहा है।
हाँ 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 बहुत ही बढ़िया, युवा बहुत जुड़ रहे हैं इनके साथ। हमारे गांव में सभी युवा बहुत ही अच्छी इसकी मान और सम्मान करते हैं हर एक गांव में।
अच्छा अंकल जी ठीक बात है, बढ़िया
हाँ जी, सभी जुड़ रहे।
जमा बहुत बढ़िया सर, वोट भी सपोर्ट भी और बढ़िया नेता है जिन्हें नया जवान लड़का है।
माहौल। अच्छा
और
लग है इतने बड़े बड़े नेता नु छोरा टिक पाओगा।
हाँ टिक पाओगा सर, जवान छोरा टिक पाओगा और गांव मेहनत करेगा तो मेहनत का है जी सारा गांव के काम करेगा और बढ़िया रहेगा सर।
अच्छा हाँ,
और गांव में खूब मेहनत कर रहे हैं।
अच्छा के कहो अंकल जी?
हाँ जी।
ये लड़का जो है मेहनत कर रहा है, मेहनत का फल तो परमात्मा भी दे है। जब गांव-गांव डोर टू डोर you घूम रहा है, एक आदमी से मिल रहा है, नौजवान से भी, बुजुर्ग से भी, औरतों से भी, सबसे मिलकर जब यू चल रहा है तो इसका कामयाबी क्यों नहीं मिलेगी?
हाँ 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 नहीं हूँ तो बड़े बड़े नेता तो नु करा भाई एक जगह बैठ जाएंगे, आओ भाई सारे गांव वाले मिलो बातचीत करो, ये तो घर घर में जाने लग रहे हैं।
ये घर घर जाकर जब प्रचार कर रहा है, इसने शक्ल से जानेंगे, जिसने जानता ही नहीं उसको कौन वोट देगा, जिसको शक्ल से पहचानेंगे उसी को तो आगे वोट देंगे लोग।
हम्म,
भाई यू कम से कम उसका आगे अपना दुखड़ा सुख दुख जाकर रो तो सकेंगे, तो उसी को वोट देने का फायदा है।
बिल्कुल बिल्कुल
जिसको शक्ल से नहीं जानते उसको कौन वोट देगा?
बिल्कुल बिल्कुल। तो ऊपर अच्छा खड़े खड़े मुस्कुराने लग रहे। अच्छा चलो कोई नहीं, ये पूर्व सरपंच जी भी हैं। सरपंच साहब राम राम, ठीक हो?
राम राम जी, बढ़िया जी बढ़िया जमा।
के को उनका इस बार तो भाई
मैं तो मैं तो नु कहूँ जी पाँच सात साल सरपंच हम भी रहे और हमने नेता भी घने देखे, नू कदी घर घर जाने वाला तो हमने देखा ही नहीं था।
हाँ अच्छा अब वही तो बात।
इनने तो सही पूछो तो हमारी भी इतनी प्रैक्टिस है, ओड पेट हो रहा था मेरा तो। और मैं नू कहूँ नू हर घर को एक घर भी नहीं छोड़ दे, हर डोर टू डोर जाए का नू बडोली जी के लिए इतनी डिमांड करना वोटों की, इतना माहौल बनाना, एक इकलौता नेता हमने सफीदों में देखा है captainyogesh जी,
अच्छा हाँ हाँ। हम्म। हाँ।
सुबह छः बजे निकल, सुबह छः बजे निकल लेते घर से योगेश जी तो।
और लोगों का प्यार मिल रहा है।
अच्छा।
हाँ, भोजन पानी सब कुछ नहीं, सारा दिन गर्मी में, ये गर्मी कितनी तपत पड़ रही है आज है, इसमें भी पसीना पसीना तो बहुत ही ज़्यादा वो कर रहा है।
लग रहे हैं, जुट रहे हैं कहते। अच्छा। वो captainyogesh जी इतनी गर्मी हो रही है, शरीर में कोई ऐसी आसी तो नहीं लग रहा, अगर तब तो धूप में भी जुट रहे हो कहते।
भाई एसी तो बीजेपी पार्टी ने दे दिया है, मोहनलाल बडोली जी जो कमल का फूल है तो उसके अंदर इतनी पावर है, गर्मियों में जो है कि वो ठंड का काम करे है और जो कि ठंड के टाइम में वो गर्मियों का काम करे है।
हाँ। अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म। नहीं फिर इतना दुखी होने की जरूरत, अपना पंडाल लगाते गांव वाले आके मिलन, घर घर क्यों जा रहे हो सारे?
यह दुखी थोड़ी, दुख का काम थोड़ी नहीं है, ये तो बड़ी उत्साह का, खुश, खुशी का काम है जो गांव-गांव में घर घर जा करके इतना बिल्कुल एक एक घर में।
अच्छा। हाँ। आखिरी घर तक पहुंचने का इरादा, बिल्कुल।
अभी ये जो है कि चौथा गांव है आज का, इसमें सुबह हमने स्टार्ट करा रत्ता खेड़ा, सिल्ला खेड़ी, उसके बाद में लुधियाना, एक जो है कि बम्बावा का बम्बेवा गांव में है, इसके बाद में बहादुरगढ़ है।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
परसों मोहनलाल बडोली जी आएंगे तो उनके लिए पहले हर एक गली में, हर एक घर में मोहनलाल बडोली जी के लिए एक नई अलख की ज्योति हम लोग जला रहे हैं कि मोहनलाल बडोली जी कौन है, यहाँ की उनका व्यक्तित्व क्या है और आने वाले समय में वो क्या करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
और जो है कि परसों छः तारीख को जींद के अंदर एक रैली होने वाली उनकी अगुवाई में, उनके लिए भी साथ साथ न्योता दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है।
और जहाँ जहाँ उनके परसों प्रोग्राम है सफ़ीदों में, उन, उन लोकेशनों की में जो है कि जाने के लिए भी वह भी न्योता दे रहे हैं कि सारे जो है कि बड़ी तादाद में उनके पास उनके बात सुने, उनका व्यक्तित्व जाने और उनके जो है कि आगे के लिए जो बड़े हैं उनको मार्गदर्शन दें और जो हम जो हम वर्ग के जो छोटे हुए हैं वो उन जो उनकी जो है कि आशीर्वाद हमें मिले।
हम्म। हम्म। बीजेपी बड़ा वादा कर कह रही है कि अब की बार भाई 400 पार लग गए, आप तो गांव गांव घूम रहे हो, संभव हो सकेगा?
भाई मेरे गला चल देना एक दिन, अपना पता चल जाएगा कि माहौल है।
अच्छा। हाँ।
यह तो मैं सिर्फ एक विधानसभा का बता रहा हूँ, जब सारी विधानसभा में जाएंगे तो चार सौ क्या ज़्यादा भी सीट होती तो उधर चार सौ पार हो लेता, एक सौ एक परसेंट हो जाना है चार सौ पार, इसमें कोई दोहराई नहीं है।
हाँ। हम्म। मतलब 400 तो प्लस है बात। अच्छा। हम्म।
या जो है जो चार सौ पार का जो नारा लगा है, बड़ा सोच समझ के जो है कि मोदी जी ने दिया है सारे सर्वे करने के बाद में कि हाँ चार सौ तक जो है या आराम से सीट आ जानी है, बिल्कुल आ जानी है आराम से।
हम्म। आराम से आ जाएगी, आखिर में क्या कहना चाहोगे दर्शकों को?
आखिर में मैं यूँ ही कहना चाहूँ भाई, अगर देश की उन्नति के लिए, देश को मजबूत, देश को विकसित बनाने के लिए सिर्फ एक ही विकल्प है, वो है भारतीय जनता पार्टी। हरियाणा में पच्चीस मई को कमल के फूल पे आपने वोट देना है। दस की दस सीट पे अपने जो भारतीय जनता पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनको जो है संसद में भेज करके माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के हाथ मजबूत करने हैं और उनको तीसरी बार फिर से देश के प्रधानमंत्री बनाना है। जो एक सपना है विकसित भारत और विकसित हरियाणा, दोनों का सपना पूरा करना है। दो से पहले ही देश को जो है हिंदुस्तान को डेवलप कंट्री के जो एक लिस्ट है उसके अंदर नाम रजिस्टर्ड कराना है।
बिल्कुल भाई, captainyogesh की बातें आपने सुनी और गर्मी में जुट रहे हैं कति। थारा के कुछ कहना कमेंट में जरूर बता दियो। फिलहाल राम राम सारा ने।